Hello everyone, welcome back. इस वीडियो में हम बात करेंगे Adani total gas के शेयर के बारे में। इसके Q1 के नंबर पब्लिश्ड हो चुके हैं, देखते हैं इनके नंबर्स कैसे आए हैं। इसके लिए हम कंपनी की कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को देखेंगे और जो सारे यहाँ पर नंबर्स देखने को मिल रहे हैं वो करोड़्स में हैं। अगर कंपनी की टोटल इनकम को देखें तो लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में कंपनी ने 1119 करोड़ की टोटल इनकम को जनरेट किया था, जो कि इस क्वार्टर में 1142 करोड़ हो गई है। अगर हम इसको लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करें तो वहाँ पर सेल्स इनकी लगभग 1206 करोड़ थी, मतलब एक तरह से फ्लैट देखने को मिल रहा है टोटल इनकम में आपको Q N Q and Y N Y basis पर। अगर कंपनी के एक्सपेंस को देखें तो लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में कंपनी ने 934 करोड़ रुपए एक तरह से एक्सपेंस में खर्च किए थे, जो कि इस क्वार्टर में 10 करोड़ बढ़कर 944 करोड़ हो गए हैं। मतलब यहाँ पे थोड़ा सा एक्सपेंस बढ़ा हुआ है। अगर हम लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करें तो एक हज़ार पैंसठ, मतलब क्यू एन क्यू बेसिस पे आपको एक्सपेंस में कंट्रोल होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम कंपनी के टोटल प्रॉफिट या टोटल नेट प्रॉफिट को देखें तो यहाँ पर कंपनी ने लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में 138 करोड़ का प्रॉफिट को जनरेट किया था, जो कि इस क्वार्टर में 150 करोड़ हो गया है। मतलब वाई एन वाई बेसिस पे आपको यहाँ पर ठीक ठाक एक तरह से जंप देखने को मिला है। और अगर हम इसको क्यू एन क्यू बेसिस पे कंपेयर करें तो लास्ट क्वार्टर में कंपनी ने 106 करोड़ का एक तरह से प्रॉफिट को जनरेट किया था। मतलब क्यू एन क्यू बेसिस पे आपको एक तरह से 50% का जंप देखने को मिला है, जो कि काफ़ी मतलब एक तरह से अच्छे रिजल्ट और पॉजिटिव रिजल्ट मान सकते हैं। अगर कंपनी का ईपीएस देखें तो लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में जहां ईपीएस 1.26 हुआ करता था, जो कि बढ़कर यहाँ पर 1.37 हो गया है। मतलब यहाँ पे हर तरीके से ईपीएस में भी ग्रोथ आपको देखने के मिल रही है। तो कुल मिला के इसके नंबर्स अच्छे मान सकते हैं। तो यही थे Adani total gas के Q1 के रिजल्ट। अगर वीडियो अच्छा लगा इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।